तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के जिन मोबाइल में one U I three point का अपडेट आ चुका है दोस्तों, उसके अंदर का एक Hidden Feature या बोल सकते हैं हिडन ट्रिक बताने वाला हूँ, जिसको आप यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली मज़ा आने वाला है दोस्तों। ये टिप आपको कहाँ यूज़ करनी है, कैसे मिलेगी, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो जैसा दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ one U I three point one की हिडन ट्रिक। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या हुआ, जाना है अपने मोबाइल की यहाँ पर सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के दोस्तों यहाँ पर आप आएंगे टॉप पे, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्च वाला ऑप्शन। जैसे ही यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या है, एक ऑप्शन मिलता है। आप देखेंगे यहाँ पर सजेशन का आपको दिख रहा होगा। सजेशन के नीचे बहुत सारे आपको सजेशन दिखे होंगे, हैशटैग लगा के लिखा हुआ है personalisation, notification, privacy, security and eye comfort करके आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर उसके नीचे आपको देखेंगे थ्री डॉट्स वाला ऑप्शन भी आपको दिख रहा होगा। तो आपको उस थ्री वाले डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर प्री डिफाइन आपको बहुत सारे यहाँ पर टैग लगे हुए दिख रहे होंगे। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे टैग्स मिल रहे होंगे, आप देख रहे होंगे। तो ये टैग यूज़ कैसे करते हैं, ऑल टैग आपको दिख भी रहा होगा दोस्तों। इसका फ़ायदा यह है कि इन टैग की मदद से आप अपने मोबाइल में सेटिंग्स को फाइंड कर सकते हैं बहुत ईजीली। कैसे, जैसे लाइक मैंने यहाँ पर सबसे ऊपर आपको टैग दिख रहा है एडवांस्ड का। जैसे ही आप उस पर एडवांस पर क्लिक करेंगे, जितने भी एडवांस्ड रिलेटेड उसके पास फीचर्स होंगे सेटिंग के अंदर, वो आपको बता देगा कैसे। जैसे कि मैं एडवांस पे गया हूँ, आप देख रहे हैं वहाँ पर क्या बता रहा है, सिम कार्ड मैनेजर में कोई एडवांस सेटिंग है। जैसे कि लाइक मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो वो आपको बता देगा भाई कहाँ पर, ये देखिए बता दिया सिम कार्ड मैनेजर में। तो वो आपको बताएगा भी, हाईलाइट भी करेगा कि इसके अंदर है। जैसे ये डॉली आइटम फॉर गेमिंग पे मेरे को जाना है, मैंने यहाँ पर क्लिक करा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये चल इसलिए नहीं रहा है क्योंकि हेडफोन कनेक्टेड नहीं है उसमें। लाइक डुअल मैसेंजर पे मैं गया, यहाँ डुअल मैसेंजर पे जाने के बाद आप देखेंगे वो आपको हाईलाइट भी करेगा कि ये फीचर आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो सबसे पहला फीचर आपको, सबसे पहले जो टैग मिलता है वो एडवांस्ड का होता है। उसके बाद यहाँ पर वापस ही डॉट पे क्लिक करेंगे, बैटरी। यहाँ पर क्या वो जितने भी बैटरी से रिलेटेड आपके पास मोबाइल में फीचर्स होंगे, सेटिंग्स होंगी कंपनी की तरफ से, वो आपको बता देगा। लाइक जैसे नोटिफिकेशन के अंदर आपको एक सेटिंग मिल रही है, जैसे नोटिफिकेशन के अंदर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिल रही है सो बैटरी परसेंट करके। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर वो आपको हाईलाइट कर रहा है कि ये वाला फीचर है उसके अंदर। तो ऐसे ही आपको नीचे बैटरी एंड डिवाइस केयर में आपको ऑप्शन मिल रहा है बैटरी से related, battery, battery and device care. जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पर भी बता देगा कि भाई इसमें रिलेटेड ऐसा ऐसा यहाँ पर मिलने वाला है। तो ये बहुत ही काम के फीचर है, इसमें बहुत अच्छी अच्छी सेटिंग्स मिलेंगी या बहुत अच्छा अच्छा आपको टैग मिलेंगे। आप यहाँ पर थ्री डॉट्स में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको जैसे बटन्स में जाएंगे तो ये बटन से रिलेटेड आपके पास क्या है, यूज़ वॉल्यूम की पे आपको बटन से रिलेटेड है, नेविगेशन बार में है और साइड की में। तो ऐसे करके आपको एक एक चीज़ बताएगा कि किस ऑफ किस टैग में क्या क्या फीचर आप कवर कर सकते हैं। लाइक कनेक्टेड डिवाइस में मैं जाऊंगा तो वहाँ पर आप कनेक्टेड डिवाइस में लिंक टू विंडो में भी कनेक्ट कर सकते हैं, एंड्रॉइड ऑटो में भी कनेक्ट कर सकते हैं और कॉल एंड टेक्स्ट में भी जाके आप डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। इसलिए सारी सेटिंग आपको बता देगा।
आपको डाटा बैकअप करना है तो आप डेटा बैकअप में जाएंगे तो आपको खुद ही बता देगा कि डेटा बैकअप आप कहाँ पर कर सकते हैं, samsung क्लाउड में कर सकते हैं। और उसके नीचे आपको दिख रहा होगा अकाउंट एंड बैकअप में bring data from all device या एक्सटर्नल स्टोरेज ट्रांसफर भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक एक चीज़ का बिल्कुल सोल्यूशन मिलने वाला है। लाइक मैं हेल्थ में चला गया तो हेल्थ में आपको साउंड से रिलेटेड हेल्थ बता दिया, एडॉप्ट साउंड में, कस्टम वॉल्यूम लिमिट में, आई कंफर्ट शीट में आपकी हेल्थ हो सकती है सही, और बेड टाइम मोड में मतलब कि आप उसमें टाइम सेट करके वहाँ पर उसको रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर गेमिंग पे जाएंगे तो गेमिंग से रिलेटेड आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लाइक यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है डोली आइटम फॉर गेमिंग, आप इस पर आए तब हेडफोन लगा के गेम खेलेंगे, इसको इनेबल कर देंगे तो आपको जो गेम का साउंड है बहुत अच्छा आने वाला है, तो उसका काम आएगा। नीचे गेम लॉन्चर का काम करेगा और यह वन हैंड मोड का भी बता रहा है। तो ये आपको मैं एक पर्टिकुलर खोल खोल के बता रहा हूँ, जब आप उसको यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा ऑप्शन, बहुत अच्छा लगेगा। लाइक मैंने यहाँ पर क्लिक करा नाइट, अब नाइट से रिलेटेड उसके पास क्या क्या है, एडेप्टिव ब्राइटनेस में आप नाइट मोड को सेट कर सकते हैं, डार्क मोड कर सकते हैं नाइट मोड में, और बेड टाइम मोड मतलब कि नाइट के टाइम हमारा फ़ोन ऑटो ऑफ हो जाए, तो ये ऐसा वर्क करता है। यहाँ पर आप आएंगे जैसे सबसे अच्छा परफॉर्मेंस, आपने यहाँ पर देख करा परफॉर्मेंस, तो परफॉर्मेंस से रिलेटेड उसके पास क्या है, स्टोरेज एंड बैटरी इंफॉर्मेशन। आप स्टोरेज में जाएंगे, स्टोरेज में जाएंगे तो आपको सारी स्टोरेज बता देगा कि आपका इतनी स्टोरेज आपको यहाँ से फ्री करना होगा, तो आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाएगी। बैटरी इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो बैटरी के बारे में बता देगा आपकी बैटरी में क्या है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, जो मुझे सबसे अच्छा इसमें फीचर लगा कि अपडेट होने के बाद अपन बहुत सारा डाउट में रहते हैं कि यार इसमें नया फीचर क्या जुड़ा, तो यहाँ पर आपको एक टैग मिलता है सबसे एंड में व्हाट्स न्यू। आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ये बता देगा कि भाई ये नए नए फीचर यहाँ पर जुड़े गए हैं। Like one U I three point one update होने के बाद या मेरा लास्ट अपडेट होने के बाद मेरे पास क्या जुड़ा हुआ है, brief popup setting, wizards, Android auto, battery and Samsung app setting के अंदर ये कुछ नए मेरे पास फीचर्स जुड़े गए हैं। तो जैसे कि आप अपने मोबाइल में जाके देखेंगे आपके पास जो लास्ट अपडेट में जो नए फीचर्स होंगे आपको वहाँ पर बता देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मतलब टैग्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, पर्सनलाइज, अगर आपको अपने डिस्प्ले को पर्सनलाइज करना है, स्क्रीन मोड को, फॉन्ट साइज़ को, वॉलपेपर, थीम, तो अब यहाँ पर एक एक चीज़ को पूरा पूरी सेटिंग्स आपको इन टैग के अंदर मिलने वाली है। दोस्तों आप इन टैग को यूज़ करके मुझे कमेंट करके बताना आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मैं डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं या डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक के अकाउंट पर डीएम कर सकते हैं दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। तो थैंक यू.